आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ इस ने आपको दिया हुआ है CH3, CH2, C111, CH in the presence of A gives CH3, C111, CCH3 जब इसका back reaction होता है B के presence में तो वापत से हमको यह मिल जाते है हमें क्या करना है question में हमें identify करना है A और B को ठीक है तो अगर आप ध्यान दो तो दिखो क्या होता है कि जब यह reaction होती है मतलब आपके पास जब होता है CH3, CH2, C लाइंग, C1-H तो अब आप देखर हो कि इस reactant से product में दभाया है तो यह triple bond जो है shift होगे, triple bond हम दर आ गए तो यह कब होता है जब alcoholic KWH हम जेता है alcoholic KWH की presence में यह triple bond जो है यह पहले आजाता है isomerization of alkyne हो जाता है यह reaction को isomerization of alkyne जो है तो यह CH triple bond, sorry, CH नहीं होगा, यह C triple bond, C CH3 बन जाता है, ठीक है, और जब इसको हम back react करवाते हैं, तो back reaction होती है, NANH2 की presence दे, ठीक है, तो अगर आपको इसको वापस से इसमें करना है, जहाँ पे आपको terminal पे alkyne जाहिए, जहाँ पे आपको terminal पे alkyne जाहिए, तो आप क्या डालोगे, NANH2 डालोगे, तो पहला रिएजन, यानि कि A हमारा क्या होगा, alcoholic KOH, और B हमारा क्या होगा, NANH2, option 1 में answer दिया हुआ है, that's all for the question.